नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया की बात में। मैं अभिसार शर्मा और इस कार्यक्रम में मेरे साथ हैं भाषा और उर्मिलेश। और आज तीन मुद्दे आपके सामने। मुद्दा नंबर एक, क्या राहुल का भारत जोड़ो, नीतीश का विपक्ष जोड़ो, ये BJP की नींव हिला पाएगी? क्योंकि BJP किसी भी कीमत पर दोबारा सत्ता में आना चाहती है और उसने शुरू कर दिया है मिशन 350। मुद्दा नंबर दो, जी हां, बड़े इनकम टैक्स रेट्स और इन इनकम टैक्स रेट्स का क्या मकसद है ये हम आपको आगे बताएंगे। और मुद्दा नंबर तीन, जैसे कि आप जानते हैं कि 28 फुट लंबी नेताजी Subhas Chandra Bose की मूर्ति का अनावरण दिल्ली में हुआ। राजपथ अब कर्तव्यपथ हो गया है। क्या ये देश का कर्तव्यपथ है या मोदी जी का कर्तव्यपथ? मगर शुरुआत करना चाहेंगे आज का जो पहला विषय है, जैसे कि आप जानते हैं कि राहुल गांधी ने अपनी 3500 किलोमीटर लंबी यात्रा का आगाज कर दिया है। इसकी शुरुआत कन्याकुमारी से हुई और ये यात्रा जो है वो 30 जनवरी को आकर खत्म होगी कश्मीर में। क्या ये यात्रा congress की सेहत सुधार पाएगी, देश को जोड़ पाएगी? और दूसरी तरफ नीतीश कुमार सबसे मिल रहे हैं, मगर इन दोनों को यह नहीं भूलना चाहिए कि उनका सीधा मुकाबला एक ऐसी भारतीय जनता पार्टी के साथ है जो साम दाम दंड भेद से सत्ता में हासिल होना चाहती है, सत्ता में बने रहना चाहती है। क्या है इस मुद्दे का पंच, बताएंगे उर्मिलेश।
देखिए अभिसार, आ, मेरा ये समझना है कि अगर विपक्ष congress सहित अगर सचमुच जो नीतीश कुमार जिसको मेन फ्रंट कह रहे हैं, अगर मेन फ्रंट वाकई बन गया भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ, तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार आम लोगों में, आम जनता में जिस तरह की अनपॉपुलर हुई है, एक बहुत ताकतवर विकल्प के तौर पे उभर उभर उभरेगा और ये जो यात्रा राहुल की है उसको मदद पहुंचा रही है।
क्या है इस खबर का पंच, भाषा बताएं।
अभी सर एक बात बहुत साफ है कि ये 2024 का रोड मैप है। आगे आने वाले दिन किस तरफ से निकलेंगे, एक तरफ जोड़ने की बात है और एक तरफ हम लगातार देख रहे हैं विभाजित करने की बात है। तो भारत जोड़ने वाले के साथ जाएगा या तोड़ने वाले के साथ जाएगा, ये जो इतनी लंबी यात्रा है 150 दिन की, इस दौरान जिस तरह का रिस्पांस होता है, विपक्ष कितना एकजुट होता है, इस पर बहुत कुछ निर्भर करता है। अभिसार, क्या है इसमें आपका पंच?
देखिए, अगर विपक्ष को वाकई राजनीतिक दस्तक देनी है तो सबसे पहले, जी हां, जान तोते में है और वो तोता है मीडिया। प्रचार तंत्र की विश्वसनीयता को खत्म करना पड़ेगा। वो प्रचार तंत्र जो लोगों को ब्रेन वॉश कर रहा है और इस पूरी लड़ाई में मुकाबले को पूरी तरह से, जिसे कहते हैं ना, बराबरी का नहीं रह गया है, पूरी तरफ से झुका हुआ है भारतीय जनता पार्टी की तरफ। इसलिए बहुत जरूरी है कि विपक्ष जो है वो प्रचार तंत्र पर मेहनत करे और उस पर वार करे, उसकी विश्वसनीयता खत्म करे। और एक तरह से कहा जाए उर्मिलेश जी तो उसकी शुरुआत भी हो चुकी है। आ, हमने देखा कि सबसे पहली चुनौती भारतीय जनता पार्टी के प्रचार तंत्र को किसानों ने दी थी और वहां जो मार पड़ी है गोदी मीडिया को, अब उसे भी कहीं ना कहीं सीख कर विपक्ष आगे बढ़ रहा है।
अभिसार, आपने बिल्कुल सही कहा। और देखिए, सच पूछिए तो मौजूदा जो सत्ताधारी हैं, मौजूदा जो मोदी सरकार है, इसकी जो ताकत है वो तीन चार घटक बहुत महत्वपूर्ण है इसमें। पहला कारपोरेट है, वो पूरी तरह अगर कुछ एक्सेप्शंस को छोड़ दिया जाए तो भारत का कारपोरेट पूरी तरह उनके साथ है। जितनी सरकारी और संवैधानिक और प्रशासनिक संस्थाएं हो सकती हैं इस देश में, सबको सरकार और सत्ताधारी दल के लिए हाँक दिया गया है।
जी।
हाँकना मैं शब्द यूज कर रहा हूं, मुझे माफ कीजिएगा। और तीसरी बात यह है कि आरएसएस की ताकत तो है ही है, जिसको, जिसके पास एक कार्डर है।
हम्म।
देश में कोई ऐसा पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन नहीं है। मैं आरएसएस को पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन मानता हूं। अब तो देश की जनता को भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि वो कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन है, वो एक पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन है।
हम्म।
वैसा पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन फिलहाल किसी के पास नहीं है।
बिल्कुल।
और बिल्कुल आखिरी बात जो आपने कही अपने पंच में कि मीडिया, इस देश में मीडिया पहले अवाम की ओर से खड़ा होकर दलों से, सरकारों से सवाल करता रहा है।
हम्म। हम्म।
अब इस 2014 के बाद मीडिया की एक ऐसी स्थिति बन गई है कि वो पूरी तरह सत्ता का स-, और बल्कि सत्ताधारी दल का एक घटक बन गया है। जैसे, जैसे, जैसे लगता है कि बेशर्मी के साथ, और, और दरअसल वो उसके लिए काम कर रहा है।
घटक ही नहीं बन गया बिल्कुल, और बेशर्मी से, बेशर्मी के साथ, ठीक है, काम कर रहा है और उससे भारतीय जनता पार्टी की राजनीतिक मतलब, मैं समझ गया।
तो इस हाँ, हाँ, एक सेकंड, एक सेकंड।
हाँ।
तो अब मेरा ये कहना है कि ये चारों पांचों जो शक्तियां एक जगह जब BJP के लिए इकट्ठा हैं तो इसका जवाब क्या है? इसका जवाब जनता है।
हम्म।
और इसीलिए राहुल की यात्रा को मैं महत्व दे रहा हूं कि वो जनता के बीच गए हैं ताकि इसको ब्रेक कर सकें, इस पूरे तंत्र को।
ठीक है। हम्म। ठीक है, ठीक है। भाषा यहां पर देखिए, जो चार पांच मुद्दे गिनाए यहां पर उर्मिलेश जी, उसके बाद तो सवाल ही नहीं कि विपक्ष मुकाबला कर सके, क्योंकि देखिए प्रचार तंत्र से आपने ब्रेन वॉश किया हुआ है, आपके पास आरएसएस जैसी संस्था की ताकत है। और एक और चीज का जिसका हम जिक्र ना करना भूलें, सीक्रेट इलेक्टोरल बॉन्ड्स, पूरी ताकत, पैसे की ताकत वो भारतीय जनता पार्टी के पास है जो अनअकाउंटेड फॉर है।
जी।
ऐसे में राहुल गांधी को किन स्पेसिफिक मुद्दों पर फोकस करना पड़ेगा जिसके चलते वो राष्ट्रीय तौर पर एक असर पैदा कर पाएंगे?
देखिए, मुझे बहुत साफ लग रहा है अभिसार कि यह जो प्रयोग congress ने किया 2022 में, जो शुरू की है यात्रा, इसका एक स्पष्ट संदेश है। जब राहुल गांधी ये कहते हैं कि अभी जो तंत्र है, जिनके बारे में उर्मिलेश जी कह रहे हैं कि ये सब चीज़ें उनके पास हैं, तो राहुल गांधी ने बहुत जो एक बैठक की थी दिल्ली में, जिसमें मैं भी सुनने के लिए गई थी, तो उन्होंने कहा कि अभी जो स्ट्रक्चर है उससे तोड़ने का चाबी किसी के पास नहीं है, वो जनता देगी।
हम्म हम्म
तो मुझे लगता है यहाँ बहुत क्लियर है, हम सब जो जानते हैं कि मीडिया का चाहे प्रचार तंत्र हो, कॉरपोरेट की पहुंच हो, इसे तोड़ने का जवाब और इसको जो तोड़ने के जो औजार हैं, औजार जनता के पास हैं।
हम्म
और उसी के साथ साथ मुझे ये भी जो हमने रखा भी है आज के डिस्कशन में कि उसी समय जो नीतीश और बाकी क्षेत्रीय क्षत्रप हैं, उनका एसर्शन ये दिखाना कि हम सब साथ हैं, तो मुझे लगता है इससे एक पब्लिक परसेप्शन, जनता के बीच यह अवधारणा बैठाना कि शासन ये नहीं, शासन ये है और हम शासन करने में सक्षम हैं, हम साथ खड़े होने में सक्षम हैं, क्योंकि जो जो दुष्प्रचार इतने समय में पिछले आठ साल में जिस तरह से फैलाया गया है, मोदी नहीं तो कौन, मोदी ही इंडिया है, वो बहुत काम और वो उसको नहीं कामयाब इसलिए भी रहा अभिसार क्योंकि उसका मुकाबला नहीं किया गया।
हम्म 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 और वो बहुत कामयाब रहा है, वो बहुत कामयाब रहा है। हम्म
जिस तरह से तमाम क्रिटिकल मुद्दों पे उतरना चाहिए था विपक्ष को, नहीं अब उतर रहा है।
हम्म
और उसमें जो सबसे बड़ी चीज है अभिसार, जो मुद्दे, मान लीजिए जो मुद्दे हैं वो बेरोजगारी का मुद्दा है, मान लीजिए जो मुद्दा है वो महंगाई का मुद्दा है, वह मुद्दा ऐसा है जो सिर्फ हम सबको ही नहीं, जहां जहां यह यात्रा जाएगी या जो विपक्ष की सरकारें हैं वहां पर आ, लोगों को गोलबंद करने के लिए।
हाँ। हाँ। ठीक है, ठीक है,
और उससे भी बड़ी बात, भारत यानी क्या, मल्टीलिंगुअल है, क्योंकि आप देखिए कि जब शुरू हुई यात्रा तब से लेकर अभी तक जो दृश्य सामने आए हैं, अलग ढंग का नृत्य है, अलग ढंग की आवाज है, अलग ढंग की चीज, और हम सब भारतीय हैं।
हम्म बिल्कुल। और वो जैसे जैसे आगे बढ़ेगी हम भारत की विविधताएं देखेंगे और शायद राहुल गांधी यही कहने का प्रयास कर रहे हैं। नीतीश कुमार का यहां पर जिक्र हुआ, क्षेत्रीय क्षत्रपों का जिक्र यहां पर भाषा कर तो रही हैं, मगर जिस एक्सप्रेशन का इस्तेमाल भारतीय जनता पार्टी कर रही है वो कह रहा है भानुमति का कुनबा, और हकीकत है भी, क्योंकि ये तमाम क्षेत्रीय क्षत्रप जो हैं इनकी अपनी अपनी महत्वाकांक्षाएं हैं, इन सबको एक मंच पर लाना कभी-कभी नामुमकिन सा लग जाता है। और ऊपर से खुद नीतीश कुमार की विश्वसनीयता, उन्होंने बार-बार अपना पक्ष बदला है। ऐसे में क्या आपको लगता है कि नीतीश वो जमीन दे पाएंगे इन तमाम विरोधाभासों के चलते जिसका मैंने जिक्र किया है? उर्मिलेश जी।
देखिए, मैं समझता हूं कि आ, congress पार्टी जो बहुत महत्वपूर्ण कदम जिसने उठाया है और इसमें अगर कामयाबी मिलती है तो संपूर्ण विपक्ष की वो कामयाबी होगी। आ, वो लेकिन अकेले सब कुछ नहीं कर सकती।
हम्म।
अगर विपक्ष के ये दल, जिनको आप क्षेत्रीय दल कहते हैं या हम सब कहते हैं कि भाई रीजनल लेवल पर ये काम करने वाले दल हैं, इनकी जब तक एक बड़ी एकता मुद्दों के आधार पर नहीं होती।
आपको लगता है congress और ये अपने आप में पूरक होने चाहिए एक दूसरे के, क्षेत्रीय दलों की महत्वाकांक्षा और congress जो एक राष्ट्रीय दल है?
देखिए, मैं इसका जवाब सैद्धांतिक दूंगा तो लंबा होगा, मैं बहुत कॉन्क्रीट आपके सामने कुछ सवाल उठाता हूं।
हम्म। ठीक है।
उत्तर प्रदेश और बिहार में congress कहाँ है?
हम्म।
दो देश के सबसे महत्वपूर्ण प्रदेश हैं, 80 और 40 सीटें, 120 सीटें होती हैं अभिसार, 120।
हम्म।
इन 120 सीटों वाले दो प्रदेशों में congress नगण्य है।
हम्म।
यात्रा कर ले चाहे भगीरथ प्रयत्न कर ले, फिलहाल वहां सिक्का नहीं जमता नजर आता।
हम्म।
ऐसे में
और इतनी मेहनत की प्रियंका ने फिर भी कुछ नहीं हुआ, शून्य बटा सन्नाटा।
कुछ नहीं हुआ, नहीं होगा, आ, आगे भी अभी नहीं होगा, आगे भी नहीं होगा। बहुत मुश्किलें congress के पास हैं, इसके लिए congress के अतीत को जानना पड़ेगा कि क्यों ये गड़बड़ हुआ है।
हम्म। ठीक है। हाँ।
तो इसलिए मेरा ये मानना है कि जो दल वहां पर स्थापित है पहले से, आपको उनमें से एक वैकल्पिक जो अल्टरनेटिव जो है उनसे लेना पड़ेगा।
हम्म। हाँ। मगर हाँ।
और नीतीश ने और तेजस्वी ने बिहार में दिया है, उत्तर प्रदेश को लेकर मैं डाउटफुल हूं और उत्तर प्रदेश में मुझे नहीं लगता कि congress को कोई रिलायबल एलाई फिलहाल मिलता नजर आ रहा है।
हाँ। हाँ। मैं मैं जरा थोड़ा थोड़ा सा थोड़ा बहुत त्वरित दस सेकंड हाँ।
एक चीज, एक चीज मैं खाली अभी सर एक चीज, हाँ बस कि महत्वाकांक्षा होना, पॉलिटिकल एम्बिशन होना, मुझे लगता है बुनियादी चीज है जो होनी चाहिए हर पॉलिटिकल नेता में और हर पॉलिटिकल पार्टी में।
हम्म।
इसे हम टर्म कर देते हैं और गोदी मीडिया भी दिखाता है कि वो एम्बिशियस हैं, वो एम्बिशियस नहीं होंगे तो आप पॉलिटिक्स या किसी भी करियर में आगे नहीं बढ़ेंगे।
हम्म। बिल्कुल। हाँ।
खाली मैं
भाषा, मैं अब भारतीय जनता पार्टी की तरफ बढ़ना चाहता हूं। आपने जिक्र किया 120 सीटों पे कहीं नहीं है congress. भारतीय जनता पार्टी इससे कहीं आगे काम कर रही है।
जी
कल Amit Shah ने एक बैठक बुलाई, उनका फोकस उन 144 सीटों पर है जहां वो बहुत कम अंतर से हारे थे, और उनका फोकस यह है कि उनमें से कम से कम 50 सीटें जीते, और उसी के चलते उन्होंने 350 सीटों का लक्ष्य किया है।
या
चलिए भूल जाइए कुछ देर के लिए कि आप एजेंसीज का इस्तेमाल कर रहे हैं, आपने प्रचार तंत्र के जरिए ब्रेन वॉश कर दिया है, मीडिया नहीं व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं जिनके 17 से 18 करोड़ सदस्य हैं, मगर यहां एक ऐसी पॉलिटिकल पार्टी है जो हमेशा चुनाव के टर्म्स में सीखती है।
जी।
मैं आपसे पूछना चाहता हूं, ये तो मुकाबला ही संभव नहीं है। भूल जाइए एजेंसीज, भूल जाइए प्रचार तंत्र, BJP राजनीतिक तौर पर भी इतना मेहनत करती है।
हाँ, नहीं, राजनीतिक तौर पे इतनी मेहनत करती है और उसके लिए उसने साम दाम दंड भेद वाली जो नीति रही है, जिसको अनडेमोक्रेटिक नीति के तौर पे हम जानते रहे हैं कि यह लोकतांत्रिक नीति नहीं है पॉलिटिक्स में, लेकिन आज की तारीख में वो है।
हम्म हम्म
इसी के साथ साथ अभिसार मैं एक चीज़ पर आपका ध्यान दिलाना चाहूँगी कि जब हम ये डिस्कस कर रहे हैं कि वो कह रहे हैं कि हम 350 सीटें, 350 सीटों के लिए वो मेहनत कर रहे हैं, उनके पास तमाम चीज़ें हैं।
हम्म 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 हम्म
हम जब जिक्र कर रहे हैं हमें नहीं पूछना चाहिए, भूलना चाहिए कि उनके पास सबसे अधिक पैसा है, इलेक्टोरल बॉन्ड जिसको हम जीरो, जिसके बारे में हमें पता नहीं कि कितना पैसा BJP के पास है।
बिल्कुल सील बिल्कुल जिक्र किया मैंने। और आप जानते हैं भाषा, सबसे दुखद बात क्या है, सुप्रीम कोर्ट के सामने याचिका है, सुप्रीम कोर्ट उस पर चर्चा करने को राजी नहीं है।
जी, तो यहाँ पर लेकिन देखिए कि इसी समय जब सब कुछ आपके पास है, पहला प्रयोग महाराष्ट्र में होता है जिसको आप बाद में दूसरे ढंग से कर लेते हैं, लेकिन महाराष्ट्र का प्रयोग भी भूलना नहीं चाहिए कि महाराष्ट्र में they were able to maintain सरकार बनाई थी।
हम्म हम्म हम्म
और बिहार, बिहार तो उनके गले की फांस है, क्योंकि वहां पर ईडी, सी, सीबीआई सब कुछ रहने के बावजूद, तो मुझे लगता है सबसे बड़ी जो पावर है, जो चैलेंज दे सकती है, वह जनता है।
हम्म ठीक है, ठीक है, हाँ हाँ, चलिए।
और जनता के पास जो परसेप्शन है वो कैसे होगा?
और आपने आपने जो एजेंसीज का जिक्र किया, इसी से जुड़ा मेरा आज का दूसरा मुद्दा है। इस हफ्ते में इनकम टैक्स की रेड हुई और ये रेड किन संस्थाओं पे हुई? ये रेड एक ऐसी संस्था पर हुई जो मीडिया को आर्थिक मदद पहुंचाता है, जिसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में अजीम प्रेम जी जैसे लोग हैं, नंदन नीलेकनी, किरण मजुमदार शॉ जैसे लोग हैं, एक जमाने में आमिर खान भी हुआ करते थे, अब वो नहीं है। और सेंटर फॉर पॉलिसी रिसर्च एक ऐसी संस्था जो सरकार के कामों पर टीका टिप्पणी करती है। अब इनका जमीनी तौर पर कोई बहुत जबरदस्त या बड़ा असर नहीं है, मगर इससे पता चलता है कि भारतीय जनता पार्टी किसी भी कीमत पर विरोध को खत्म करना चाहती है। इस मुद्दे का क्या है पंच? भाषा आपसे शुरुआत करना चाहेंगे।
देखिए, मेरा बहुत साफ मानना है कि जिस दिन ये IT raids पड़ी उसी दिन भारत जोड़ो यात्रा शुरू हुई। एक बात बहुत साफ है कि इसमें मोदी का डर, मोदी सरकार का डर कि कहीं ऐसा ना हो कि यह एक सबसे बड़ी खबर के तौर पे आए और तमाम लोग जो विपक्ष को सपोर्ट करते हैं या क्रिटिकल वॉइसेस हैं जो बहुत अहम है लोकतंत्र के लिए, वह मजबूत ना हो, उनकी जड़ काट दी जाए जहां से यह विचार जो इंटेलेक्ट पैदा हो रहा है। इसलिए इन तमाम संस्थाओं को उन्होंने टारगेट किया, क्योंकि यहीं से एक लोकतांत्रिक एसर्शन पैदा होना, और हमें नहीं भूलना चाहिए, हमें ऑन रिकॉर्ड कहूंगी कि कैरवान स्क्रोल जैसे तमाम लोगों को सपोर्ट स्ट्रक्चर यहां से प्रोवाइड हो रहा था। यानी साफ है, डर कर मोदी सरकार यह काम कर रही है।
उर्मिलेश जी, आप बताएं क्या है इस खबर का पंच?
देखिए, मैं समझता हूं कि इस देश में इस वक्त जितने संगठन, व्यक्ति, समूह जो मुखर हैं, जो असहमत हैं, उनको बिल्कुल एक तरह से ख़त्म करना, बिल्कुल उनको बर्बाद करना, ये मौजूदा सत्ताधारी चाहते हैं। और ये जो रेड्स हैं ये दरअसल उसी प्रक्रिया का हिस्सा हैं। पहले भी हमने देखा है, अभी भी हो रहे हैं। अब आश्चर्यजनक ये है कि ऐसे लोगों पर हो रहे हैं, ऐसी संस्थाओं पर हो रहे हैं जो बहुत बेहतरीन काम करती आ रही हैं।
और इस खबर पर मेरा पंच ये है कि मोदी सरकार ये सब कर तो रही है आवाज को दबाने के लिए, मगर दूरगामी तौर पर एजेंसीज की गरिमा, उससे डर, जो उससे जुड़ा हुआ डर जो है, ये कुछ दिनों बाद खत्म हो जाने वाला है और इसी के साथ इन एजेंसीज की विश्वसनीयता भी खत्म हो जाएगी। चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। भाषा, जैसे मैंने कहा, इनमें से एक एक ऐसी संस्था है ऑक्सफैम के अलावा, सीपीआर यानी सेंटर फॉर पॉलिसी रिसर्च के अलावा, आईपीएसएमएफ एक ऐसी संस्था जो छोटे-छोटे मीडिया हाउसेस को आर्थिक मदद देती है। इनमें से कुछ ऐसे मीडिया हाउसेस हैं जिनकी बहुत बड़ी रीच भी नहीं है, मगर आप देखिए सरकार इतना सुरक्षित है, इतना सुरक्षित है कि वो बिल्कुल भी किसी तरह की आलोचना नहीं चाहती।
जी।
इत, इस कदर असुरक्षा दिखाई देती है।
हाँ, क्योंकि इससे ये भी साफ होता है कि सिर्फ असुरक्षा और उनको ये लगता है कि ये नाकाबिले बर्दाश्त है उनके लिए कि कोई स्वर उठे, निर्भीक स्वर उठे, ऐसा स्वर जो कि उनको चैलेंज कर रहा है।
हम्म
क्योंकि यहाँ पर आप जब मोदी सरकार के गवर्नेंस की बात करेंगे तो आपको दिखाई देगा कि निर्मला सीतारमन तमाम लोगों तक जाकर ये कहती हैं कि भाई मोदी जी का पोस्टर होना चाहिए, मोदी जी का चेहरा होना चाहिए।
हम्म हम्म
मतलब इस हद तक अगर देश के वित्त मंत्री के ऊपर प्रेशर है कि वो एक राशन दुकान पे पहुंच के, एक डीएम की दुकान पे पहुंच के और प्रचार नहीं, मैं कह रही वो आपके नहीं, आप आप प्रचार तंत्र का ऐसा हिस्सा मतलब अकल्पनीय है इस भारत में, और वहां पर आप उन लोगों पे हमला कर रहे हैं, उन संस्थाओं पे हमला कर रहे हैं, उनका आप सोच रहे हैं कि इकोनॉमिक बेस काट देंगे, जहां से कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट चैलेंज, क्योंकि दिमाग से डरती है मोदी सरकार।
नहीं, प्रेशर भी नहीं, भाषा प्रेशर भी नहीं, आप इतना हास्यास्पद बात कर रही हैं। हाँ। हाँ।
मेरा ये साफ मानना है कि ये बहुत छोटे हैं, सही बात है, इनका ग्रुप बहुत, आपके पास 17 करोड़ 18 करोड़ का दावा गृह मंत्री जी करते हैं कि हमारे पास व्हाट्सएप है, तो ये स्क्रॉल, कैरवैन और छोटे-छोटे जो डिजिटल प्लेटफॉर्म्स हैं उन पर हमला क्यों?
हम्म हम्म हाँ हाँ व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं। ठीक है, ठीक है। मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा, देश के गृह मंत्री ने 2019 में, उस वक्त BJP के अध्यक्ष थे, क्या बयान दिया था? उन्होंने कहा था कि उत्तर प्रदेश के चुनावों में हमारा एक कार्यकर्ता था, उसने एक झूठ फैला दिया कि अखिलेश यादव ने अपने पिता मुलायम सिंह यादव को थप्पड़ मारा। खुद Amit Shah ने कहा खबर झूठी थी, करना नहीं चाहिए था, मगर इससे हमें फायदा मिला। जनता ये कहने लगी जो व्यक्ति अपने बाप का ना हुआ हो हमारा कैसे होगा। तो BJP खुलेआम इस तरह का प्रचार करती है। अब ऐसे में सेंटर फॉर पॉलिसी रिसर्च, जिसका काम क्या है, टीका टिप्पणी करना, और इसको सुन के सरकार को अपने भाव में, अपने लहजे में सुधार लाना चाहिए, यह सरकार उससे भी असुरक्षित है।
देखिए अभिसार, ये ऑक्सफैम है, या सीपीआर जिसकी आप चर्चा कर रहे हैं, इन संस्थाओं को अगर आप देखिए तो ये हमारी डेमोक्रेसी जो है, उस डेमोक्रेसी के जो स्पेस जो होता है ना डेमोक्रेसी में, ये उसको रिप्रेजेंट करने वाले ऑर्गेनाइजेशंस हैं।
हम्म।
अब ऑक्सफैम के बहुत सारे सर्वे हो सकते हैं, बहुत सारे सूचकांक में मदद वो देते हैं। आप दुनिया भर की बड़ी कॉन्फ्रेंस में जाकर वो देश के बारे में, विदेश के बारे में कमेंट करते हैं और उसका बहुत असर पड़ता है। तो मौजूदा सत्ता की एक विशेषता यह है, इसका जो एक कैरेक्टर ये है कि दरअसल संविधान को बरकरार रखते हुए, पार्लियामेंट को बरकरार रखते हुए बिल्कुल एकल शासन प्रणाली लागू करना चाहती है।
हम्म।
एकल का मतलब एक राजा, एक पार्टी, एक दल, एक संरचना।
हम्म।
तो वो ये चाहते हैं कि जो डेमोक्रेसी की स्पेस है इस समाज में, हमारी भारत भूमि में, उसको नेस्तनाबूत कर दिया जाए, बिल्कुल खत्म कर दिया जाए।
हम्म।
जब रहेगा ही नहीं कोई स्पेस तो आप एक काग, कागज पर लिखिए कि इमारत को रख लीजिए, सीमेंट और गारे और लोहे से बनी एक बिल्डिंग रख लीजिए, उससे क्या फर्क पड़ेगा।
हम्म।
तो दरअसल देखना दिखाना ये चाहते हैं कि देखिए जी, हमने डेमोक्रेसी को खत्म नहीं किया है क्योंकि we have a parliament, we have a constitution.
hmm. ताकि वो congress पर लगातार ताना मारते रहें कि आपने 1975 में इमरजेंसी लगा दी थी।
लेकिन
ये बात अलग है कि जो आज आप कर रहे हैं वो उससे कई गुना ज्यादा है।
जी हाँ,
और
तो तो ये ये दरअसल एक बहुत सोची समझी साजिश है जो पूरी दुनिया के कई शासकों ने अडॉप्ट किया है, जो डेमोक्रेसी को ख़त्म करने वाले शासक हैं अपने अपने मुल्कों में, जो एक ऑटोक्रेसी को जिन्होंने जन्म दिया, और भारत में दरअसल वही प्रक्रिया चल रही है।
हम्म। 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 ठीक है,
ये बहुत खतरनाक है।
बिल्कुल। भाषा देखिए, मीडिया खासकर जो हम उसे वैकल्पिक मीडिया कहते हैं, खासकर NewsClick जैसी मीडिया जो है, मगर मुझे लगता है हम मुख्य मीडिया हैं क्योंकि हम, हम वो काम कर रहे हैं जो मीडिया को करना चाहिए।
मुख्य मीडिया हम्म।
और मैं अपने दर्शकों को बताना चाहूंगा कि देखिए, मीडिया को फंड करने के कई तरीके होते हैं। पहला, आप यानी दर्शक उसे फंड करते हैं, यानी दर्शक ये फैसला करते हैं कि हम कौन सी खबर देखें। इसके अलावा आप हमारे इस कार्यक्रम को यूट्यूब पर देख रहे हैं, फेसबुक पर देख रहे हैं, वहां से जो मोनेटाइजेशन होता है या वहां से जो ट्रैक्शन के हिसाब से होता है। फिर जो एक तीसरा मॉडल है जहां आईपीएसएमएफ जैसी संस्थाएं जो हैं वो देश के जाने माने सम्मानित उद्योगपतियों की मदद लेकर ऐसे मीडिया संस्थानों की मदद करते हैं। ये तमाम मॉडल्स हैं, पारदर्शी हैं। मगर जो एक दूसरा मॉडल है कि ये जो सरकार है वो अपने पालतू गोदी मीडिया को सरकारी विज्ञापनों के जरिए जिंदा रखते हैं। ये तो देश की जनता को फैसला करना पड़ेगा ना, कौन सा मॉडल है।
जी। और कॉर्पोरेट उनको टेक ओवर करता रहता है।
हाँ,
भाई दो कॉर्पोरेट के पास सारा मीडिया है तकरीबन, जो सो कॉल्ड कॉर्पोरेट मीडिया है इस समय, जिसे गोदी मीडिया कहिए, पालतू मीडिया कहिए, तो उनका ओनरशिप किसके पास है?
बिल्कुल, हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
उनकी ओनरशिप तो दो लोगों के पास है ना, अंबानी जी हो गए, अडानी जी हो गए।
हम्म। हम्म।
अडानी जी भी आ गए हैं मीडिया में।
हम्म।
मेरा आपसे जो ये पूरा हम बातचीत कर रहे हैं, इसमें देखिए सबसे अहम चीज है कि डिजिटल प्लेटफॉर्म से जो हम जैसे तमाम लोग हैं उनसे मोदी सरकार को बहुत डर हो गया है।
हम्म हम्म
उस डर की बहुत ठोस वजह है अभी सर।
हम्म
मैं जमीन पे जब जाती हूँ रिपोर्टिंग करने के लिए, तब लोग पूछते हैं कि आप क्या, कौन से साइड खड़ी है मैडम, आप आप यहाँ खड़ी, और वो तुरंत नेट निकालते हैं, मोबाइल निकालते हैं, चेक करते हैं, अच्छा आपका ये है, तब तो ठीक है हम आपसे बात करेंगे।
हम्म
तो जनता के भीतर एक बहुत बड़ा रिजेंटमेंट, गुस्सा इस कॉरपोरेट मीडिया को है कि आप लगातार नफरत दिखाते हैं, आप लगातार, ये चैलेंज कौन कर रहा है? ये जो छोटे छोटे प्लेटफॉर्म्स दिखते हैं, डिजिटल प्लेटफॉर्म्स, ये चैलेंज कर रहे हैं मोदी सरकार के इतने बड़े झूठ को, आरएसएस के इतने बड़े नेटवर्क को चैलेंज कौन कर रहे हैं?
हम्म हम्म
झारखंड में बैठे पत्रकार कर रहे हैं, रांची में बैठे पत्रकार कर रहे हैं, यूपी में बैठे पत्रकार कर रहे हैं, जिनको लगातार टारगेट कर रहे हैं।
हम्म
ये जो आईटी रेड्स हैं, इन पत्रकारों को जो न्यूनतम समर्थन मिलता है, बहुत कम समर्थन, बहुत कम रिसोर्सेज में चलते हैं, उसकी उस पर कैची चलाना कि आप जड़ काट दें, वहां से भी इनको मिनिमम सपोर्ट ना मिले, ये जो साजिश है, क्योंकि हम ये भी नहीं भूलना चाहिए कि कानून भी ला रहे हैं, डिजिटल मीडिया पर कानून भी ला रहे हैं ताकि उस पर नकेल कसी जा सके, लेकिन इतना इंतजार कैसे होगा मोदी सरकार को, और वो भी तब जब विपक्ष की इतनी आवाजें प्लेटफॉर्म पे दिखाई दे रही हैं, जमीन पे दिखाई दे रही हैं।
हम्म जड़ें काटनी है। हम्म हम्म ठीक है ठीक है, हाँ। हम्म हम्म
तो ये जो बेसब्री है कि हम कानून वानून तो लाते रहेंगे, इससे पहले हम करें ताकि एक भय का माहौल हो कि ये डिजिटल डिजिटल प्लेटफॉर्म्स चल ना पाए।
हम्म मैं वही तो कह रहा हूं कि देखिए, अगर आप कहते हैं कि आप राष्ट्रवादी राजनीति करते हैं, छप्पन इंच की राजनीति करते हैं, तो इतनी असुरक्षा क्यों, आलोचना से इतना डर क्यों? हमारे सवालों का भी जवाब दे दीजिए, कभी आइए इस मंच पर, हमारे सवालों का जवाब दीजिए, थोड़ी सी हिम्मत दिखाइए, तब बात हुई छप्पन इंच के सीने की और राजनीति की। अब हमारा तीसरा मुद्दा है, जैसे कि आप जानते हैं कि प्रधानमंत्री Narendra Modi ने नेताजी Subhas Chandra Bose की 28 फुट लंबी जो मूर्ति है उसका अनावरण किया, और साथ ही अब राजपथ वो हो गया है कर्तव्य पथ, उसको लेकर ढेरों सारे मीम्स भी आ गए। वैसे इस खबर का क्या है पंच, उर्मिलेश बताएं।
देखो अभिसार, ये सरकार जो है, चूंकि गवर्नेंस का कोई इनके पास मॉडल नहीं है, कोई काम नहीं करते, कोई ठोस काम नहीं है, तो केवल नाम बदलना, ये नाम बदल बदलना इनका बड़ा शगल है। मुझे लगता है कि राजपथ एक पॉपुलर नाम था, अब आपने उसको कर्तव्य पथ कर दिया। मुझे तो लगता है कि कर्तव्य पथ अधिकार अधिकार जो जनता का है उसका नकार पथ है, ये बिल्कुल उसको नकारने वाला पथ है और कुछ नहीं।
भाषा, क्या है इस खबर का पंच?
देखिए, मेरा मानना है कि ये कर्तव्य पथ जो भी नाम इन्होंने दिया है, इसमें एक चीज उसी दिन साबित कर दी कि इस कर्तव्य पथ का मतलब है विपक्ष की इंसल्ट करना, बेइज्जती करना। जिस तरह से आपने अपने पैसे से खर्च नहीं किया मोदी जी, आपने हमारे पैसे से खर्च किया। देश की जनता का पैसा लगा है Central Vista में, देश की जनता का पैसा लगा है पूरे आपके ग्रैंड शो में, जो आप अकेले ड्रेस बदलते बदलते चलते हैं। वहां पर विपक्ष के नेताओं की जिस तरह से बेइज्जती की, जिस तरह से उन्हें तकरीबन पूरी तरह से नकार दिया, यह दिखाता है कि आपका कर्तव्य कितना छिछला है। अभिसार, क्या है आपका पंच इस पे?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि साफ तौर पर इस पूरे देश को एक ही पथ पर चलाने का कार्यक्रम है और वो है मोदी जी द्वारा दिखाया गया पथ। अब जनता का यह कर्तव्य है कि वो मोदी जी के पथ पर चले और पिछले आठ सालों से वो हो ही रहा है, अब इसे और मजबूती से आगे किया जाएगा। आ, मैं कायदे से जो शब्द का इस्तेमाल करना चाहता हूं हास्यास्पद, मगर मुझे लगता है ये लोकतंत्र के लिए एक बहुत बड़ी त्रासदी है। इस पूरे बड़े आयोजन में congress का कोई बड़ा नेता नहीं है। आप नेताजी Subhas Chandra Bose की मूर्ति का अनावरण कर रहे हैं, पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री Mamata Banerjee को जिस अंदाज में आपने निमंत्रण भेजा वो बहुत ही शर्मनाक था। और मैं आपको बता दूं, समानांतर तौर पर उर्मिलेश जी, Sheikh Hasina आई हुई थी बांग्लादेश की प्रधानमंत्री। ये पहली बार हुआ है जब पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री को बुलाया ही नहीं गया। मतलब ये क्या सोच बतला रहा है भाई, आप इतनी बड़ी चीज का अनावरण कर रहे हैं और विपक्ष की वहां जगह नहीं है।
दरअसल देखिए, ये जैसे एक मानसिकता के स्तर पर अगर आप इसको देखें, इस प्रवृत्ति को, वही जिस निरंकुशता की बात मैं कर रहा था, ये एकाधिकारवाद है, ताकि आप आप चाहते हैं कि कोई ना, जैसे पहले राजा महाराजा होते थे तो वो उसी तरह से बिहेव करते थे, ये वही सोच है, वही कार्यशैली है। इसको केवल लोकतंत्र अभी भी एक आवरण रखा गया है कि लोकतंत्र है, दरअसल मिजाज के स्तर पर कहीं से भी ये लोकतंत्र नहीं है। और ये शो करता है जो इस आपके इस इस मामले में जो इन्होंने एडॉप्ट किया जो नीति, देखिए Mamata Banerjee को जो कार्ड गया, जो इनविटेशन गया, मेरी जानकारी के हिसाब से उसमें उनको निर्देशित किया गया था कि इतने बजे आप आइए, इतने टाइम पे आइए।
हम्म हम्म हम्म
उन्होंने कहा कि ये क्या मतलब है कि हम तमाशबीन हैं, हम पार्टिसिपेंट।
मतलब एक मंत्री तो उन्हें कॉल कर सकते थे, एक अंडर सेक्रेटरी उन्हें खत
हाँ, और
अंडर सेक्रेटरी उनको खत
लिख रहा है।
और दूसरी बात आपको मैं बताऊं, एक बड़ी दिलचस्प बात यह है कि आप नेताजी की लगा, क्योंकि इसलिए मैं कह रहा हूं कि नेताजी पर कम बात हुई है चर्चा
लिख रहा है।
हम्म
में, नेताजी की लगा रहे, अच्छी बात है।
हाँ।
नेताजी Subhas Chandra Bose हमारी आज़ादी की लड़ाई के बहुत महत्वपूर्ण व्यक्ति थे, बहुत महत्वपूर्ण स्तंभ थे, लेकिन वो उस दौर में भी आरएसएस और हिंदू महासभा के बिल्कुल सख्त खिलाफ थे।
खिलाफ थे। हम्म।
उन्होंने सावरकर के सोच को, आरएसएस के सोच को सिरे से खारिज किया था। और ये मैं नहीं कह रहा हूं, Subhas Chandra Bose को के कलेक्टेड वर्क्स में ये सारी चीजें हैं।
हम्म। बिल्कुल।
अब आप कह रहे हैं साहब हमने ये लगाया क्योंकि नेहरू गांधी को हम नकारना चाहते हैं।
हाँ हाँ।
अरे भाई, आप नकारना चाहते हैं तो आपके पास आपके पास चेहरे नहीं हैं, और जो चेहरे हैं उनके खिलाफ ये सारे के सारे लोग उनको उनके खिलाफ बोल चुके हैं।
आपके पास चेहरे नहीं हैं। हाँ। हम्म।
I mean Savarkar की थीसिस पर या, या आरएसएस के सोच पर ये सारे स्वाधीनता
हम्म। ठीक है।
क्योंकि देखिए, हाँ, क्यों,
सेनानी खारिज कर चुके हैं सिरे से।
मैं मैं जो आप जो हाँ, मैं मैं एक मिनट, मैं आपने जो बात कही उसे आगे बढ़ाना चाहूंगा, अपने दर्शकों को बताना चाहूंगा जो जिक्र यहाँ उर्मिलेश जी कह रहे हैं, नेताजी Subhas Chandra Bose ने सावरकर, आरएसएस और Muhammad Ali Jinnah से कहा था कि आप अंग्रेजों के साथ खड़े ना हो और भारत छोड़ो आंदोलन का हिस्सा बने।
क्योंकि दो जो सबसे बड़े चेहरे हैं, बस
ये नेताजी ने कहा था। आप देखिए, इतनी बड़ी त्रासदी है, ये किस्म की बैंक्रप्सी है भाषा कि भारतीय जनता पार्टी नेताजी को या सरदार पटेल को क्लेम करने की कोशिश करती है, जबकि इन नेताओं का किसी भी कीमत पर संघ की विचारधारा से कुछ नहीं है। जिस Bhagat Singh के जो है तस्वीर को प्रोफाइल पिक्चर लगाकर लोग गाली गलौज करते हैं, उनका भी कोई लेना देना नहीं है इस विचारधारा के साथ।
जी, क्योंकि देखिए अब बुलबुल की सवारी तो सावरकर कर रहे हैं, कर्नाटक से शुरू हो गई है वहां पर।
हम्म।
तो यहाँ पर जो बहुत अहम चीज है, ये दोनों जो बड़े चेहरे हैं, चाहे सरदार पटेल हों चाहे Subhas Chandra Bose, इनके congress से कनेक्शन तो आप नहीं हटा सकते ना।
हम्म।
दोनों तो congress से जो उनका ताल्लुक है, जो ऑर्गेनाइजेशनल ताल्लुक है वो है। और दूसरी बहुत जरूरी बात, कल जब मैं प्रधानमंत्री जी को सुन रही थी तो मुझे लगा कि शायद उन्होंने Subhas Chandra Bose को पढ़ा ही नहीं किया।
हम्म।
वो तो बोल रहे हैं कि इनकी विचारधारा का को नकारा गया।
हम्म।
मोदी जी, दोनों लोगों की विचारधारा थोड़ा सा पढ़ लीजिए। सरदार पटेल को आपने स्थापित किया, उन्होंने आरएसएस पर बैन लगाया, उन्होंने कहा कि किस तरह से यह हिंसा का रास्ता अपना रही है। और दूसरा Subhas Chandra Bose, जिसके बारे में उर्मिलेश जी भी कह रहे हैं, हम सब जानते हैं, उन्होंने बहुत क्लियर स्टैंड लिया था, माफीनामे से काम नहीं चलेगा।
हम्म।
जिसको सावरकर जी को आप बुलबुल में बैठाए हैं, उनकी माफीनामे की कहानी आप जितना भी पेंट कर दें, इन दोनों को आप भगवा पेंट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि इतिहास कितना भी आप दफन करेंगे, सच्चाई मुझे लगता है उभर कर सामने आती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और हम सबका ये दायित्व है अभिसार कि ये जो सच्चाइयां हैं जिन पर ये व्हाइट वॉश कर रहे हैं, भगवा वॉश कर रहे हैं, उन्हें हम बार-बार जनता के सामने, अपने दर्शकों के सामने
बिल्कुल। ठीक है।
और अभी सर, और सर एक बड़ी दिलचस्प बात बताऊं आपको कि अपनी जो मौजूदा सरकार है वो तो किसी भी विधायक दल में, संसदीय दल में भी माइनॉरिटी कम्युनिटी के, खासकर एक माइनॉरिटी जो बहुत बड़ी माइनॉरिटी कम्युनिटी देश की है,
ठोस में रखें।
हम्म।
एक आदमी को नहीं देती चुनाव में वोट लड़ने को।
टिकट, हाँ।
आप देखिए कोई कोई विधायक है, हाँ हाँ बिल्कुल पूरा पूरा।
मुस्लिम मुक्त हो गई भाजपा, मुस्लिम मुक्त है भाजपा।
लेकिन Subhas Chandra Bose की जो सेना थी उसमें टॉप टॉप पोस्ट पे मुस्लिम लोग थे।
हम्म।
अनेक ऐसे लोग थे जो मुसलमान थे, उनके सेकंड मैन, थर्ड मैन, इस तरह के लोग थे।
हम्म।
तो ये Subhas Chandra Bose को मॉडल के रूप में पेश करना, पटेल के बारे में ये कहना कि उनका अगर राज बन गया होता तो कश्मीर का ये हालत ना होता।
हम्म। ठीक है।
तो मैं आपको बताऊं कि ये इतना बड़ा झूठ है कि कश्मीर पर जो भी पॉलिसी तय होती थी उसमें पटेल सबसे अहम किरदार होता था, बीइंग ए होम मिनिस्टर।
हम्म। बिल्कुल।
दूसरी बात कि जिस वक्त 370 का फैसला हो रहा था कॉन्स्टिट्यूशन में शामिल करने का, उस वक्त नेहरू बाहर थे, नेहरू बाहर थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के, उस दरमियान वो टूर पर गए थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ये गोपालास्वामी अयंगर और सरदार Vallabhbhai Patel, ये दोनों ने मिलकर के ड्राफ्ट किया था article 370 in the constitution of India. ये
हम्म।
तभी
ये आरएसएस
बिल्कुल।
कश्मीर, तभी कश्मीर भारत का हिस्सा हुआ।
ये आरएसएस ये आरएसएस को आरएसएस को मालूम है कि नहीं है?
नहीं, भूल जाइए आरएसएस को मालूम है कि नहीं। हकीकत यह है कि जब प्रधानमंत्री Narendra Modi ये तमाम बातें कहते हैं तो उनकी इन बातों को चुनौती देने के लिए कोई मीडिया जमीन पर नहीं जिसका जिक्र भाषा और उर्मिलेश जी ने अभी अभी किया। ये तमाम हकीकतें हैं। और हकीकत यह भी है कि Subhas Chandra Bose ने, जैसे कि मैंने बताया, आरएसएस की आलोचना की थी कि आप भारत छोड़ो आंदोलन से भाग क्यों रहे हैं। और यह भी ना भूलें, Syama Prasad Mukherjee जो कि इनके सबसे बड़े चेहरे हैं, उन्हीं Syama Prasad Mukherjee ने चाहे बंगाल हो चाहे सिंध, दोनों जगह पर Muhammad Ali Jinnah के साथ साझी सरकार बनाई थी। ये इतिहास है।
मुस्लिम लीग के मुस्लिम लीग के साथ।
क्या आप इस बिल्कुल मुस्लिम लीग के साथ, बिल्कुल ये
और डोनेशन, डोनेशन में विश्वास करते थे, डोनेशन ऑन राइट
और और श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने एक नई बात मैं आपके सामने आपके दर्शकों को बता रहा हूं कि आर्टिकल 370 जब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में पेश किया गया, Syama Prasad Mukherjee जनसंघ के संस्थापक, उन्होंने उसके पक्ष में वोट किया था।
हम्म हम्म
वोट दिया था।
बिल्कुल। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया भाषा और उर्मिलेश आपका। इंडिया की बात में बस इतना ही। आपसे मुलाकात फिर होगी अगले हफ्ते। नमस्कार।